विवादों में फंसी hamare barah film से आखिरकार बैन हट गया है। 14 जून को film थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। Legendary actor Annu Kapoor starrer इस film से अदिति धीमन डेब्यू करने वाली हैं। hamare barah में अदिति धीमन ने अन्नू कपूर की बेटी जरीन का रोल निभाया है। अदिति ने film विवाद पर बात करते हुए कहा कि ये मेरी डेब्यू मूवी है और पहली ही film का इस तरह से कंट्रोवर्सी में आना दिल तोड़ने वाला होता है। 24 घंटे के अंदर ट्रेलर हटा दिया गया था, लेकिन जो बातें ट्रेलर में दिखाई गई हैं, जो बातें असल में मौलवी करते हैं, उनके क्लिप्स यूट्यूब पर आज भी अवेलेबल है। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएंगे। film में वहां से रेफरेंस उठाए गए हैं। ट्रेलर में उतना ही पार्ट दिखा तो लोगों ने जज कर लिया। 30 सेकंड के ट्रेलर को ही देखकर लोगों ने समझ लिया कि film एक रिलीजन के खिलाफ है, लेकिन मैं आपको क्लैरिफाई करना चाहूंगी कि ये किसी धर्म के खिलाफ नहीं है। अदिति को रेप और जान से मारने की धमकी भी मिल रही है। इस पर बात करते हुए एक्ट्रेस ने कहा, इतने रेप और मौत की धमकियां मिली कि बाप रे। सोशल मीडिया पर प्राइवेट मैसेज करते हैं और आधे से ज्यादा तो फेक और फेसलेस अकाउंट्स है। मतलब एक दिन मैं अचानक उठी और इतने मैसेजेस देखे, सोचा हम लोग सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, लेकिन हमें ही जान से मार देंगे, सिर धड़ से अलग कर देंगे, रेप कर देंगे, ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं। अदिति ने आगे कहा कि हालांकि ये सब सोशल मीडिया पर है, लेकिन डर लगता है। मैं जब भी बाहर निकलती हूँ तो मास्क पहनकर निकलती हूँ। जब मैंने film साइन की थी तो मैं बहुत प्राउड फील कर रही थी कि एक अच्छा मैसेज जा रहा है, लेकिन ठीक है, आर्टिस्ट को क्रिटिसिज्म भी मिलता है और प्यार भी मिलता है, पर मुझे पता है कि जब लोग देखेंगे film तो उनका नज़रिया बदल जाएगा।